उत्तर प्रदेश की हरदोई पुलिस को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है, जिसमें हरदोई जिले की पिहानी पुलिस ने चर्चित शराब माफिया जे पी गुप्ता के फरार चल रहे पुत्र को गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें कि पुलिस ने अवैध शराब के साथ पिता को काबू किया था, लेकिन आरोपी का बेटा पुलिस को चकमा देकर भाग गया था। इस बारे पुलिस अधीक्षक अनुराग वत्स ने बताया है कि करीम नगर निवासी सौरभ गुप्ता, जो काफी दिनों से फरार चल रहा था, जो चर्चित शराब माफिया का पुत्र है। पुलिस ने अवैध शराब के साथ पिता को काबू किया था, लेकिन आरोपी का बेटा पुलिस को चकमा देकर भाग गया था। इन दोनों पर मुकदमा दर्ज किया गया था। पिता की गिरफ्तारी पहले ही हो गई थी, अब पुत्र को काबू कर लिया गया है। इनसे भारी मात्रा में अवैध शराब बरामद की गई है। उन्होंने कहा कि इस टाइप के जो भी लोग होंगे उन सभी की गिरफ्तारी की जाएगी।
सर, एक अरेस्टिंग हुई है, कितने दिनों से फरार था, किस मामले में फरार था और क्या पूरा चर्चित मामला है ये?
देखिए, थाना पिहानी क्षेत्र में एक पिछले साल एक मुकदमा लिखा गया था जो अवैध शराब को को लेके एक मुकदमा था, जिसमें कि बरामदगी हुई थी और इसमें शराब के जो शराब का जो बड़ा माफिया जे पी गुप्ता, जिसके बारे में जिसका नाम आया था और उसको जेल भेजा गया था, उसी का पुत्र सौरभ है, जो ये बहुत लंबे समय से फरार चल रहा था। इस मुकदमे में इस सौरभ की गिरफ्तारी थाना पिहानी पुलिस द्वारा की गई है और ये स्पष्ट रूप से यहाँ कर देना जरूरी होगा कि जिस इस प्रकार के अवैध कारोबार में जो भी संलिप्त माफिया होंगे या उनसे जुड़े हुए लोग होंगे, उनके खिलाफ सख्ती से कार्रवाई हरदोई पुलिस द्वारा जारी रहेगी।
क्या इनाम वगैरह भी इस पर घोषित था?
जी नहीं, ये वांछित चल रहा था, है ना।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।